Hi folks, welcome to Gummy Kirti channel. And आज की वीडियो काफी स्पेशल होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ गूगल की तरफ से हायरिंग। जी हाँ, गूगल एक ऐसी कंपनी है जहां पर हर कोई, जी हाँ, हर कोई काम करना चाहता है एंड आपको अब मौका मिलने वाला है क्योंकि गूगल की ये जो हायरिंग है यहाँ पे फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगर मैं सैलरी की बात करूं तो सैलरी यहाँ पे साठ से अस्सी हजार पर month आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगर आपने गूगल के एचआर को इम्प्रेस कर दिया तो आप इससे भी ज्यादा इनकम, इससे भी ज्यादा सैलरी का पैकेज उठा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको जल्दी से इस जॉब के बारे में बता देती हूँ। इससे पहले जो लिंक है वो एक्सपायर हो जाए, ठीक है, वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि कैसे अप्लाई करना है, तो वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से देखना। और जल्दी से जाके जो मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है उस पर क्लिक करने के बाद आप फॉर्म फिल करना और अप्लाई कर देना। इससे पहले लिंक जो है एक्सपायर हो जाए और आपके हाथों से ये अपॉर्चुनिटी, ये जॉब छूट जाए। ठीक है, तो यहाँ पे अब मैं आपको बताती हूँ कि क्या प्रोफाइल है, क्या काम है और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सैलरी क्या है, वो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। Work from home है कि office है, सब आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो let's go and don't forget to subscribe अगर आप न्यू हो इस चैनल पे, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लाती रहती हूँ पार्ट टाइम या फुल टाइम वर्क पे। एंड लाइक एंड शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। ठीक है, तो अब मैं आपको लेके चलती हूँ कि क्या प्रोफाइल है एंड क्या काम करना है। तो ये जो प्रोफाइल है ये है टेक्निकल सॉल्यूशंस कंसल्टेंट की प्रोफाइल और ये इन office है। बैंगलोर कर्नाटका में ये जॉब एक्टिव हुई है। एंड अगर आप हैदराबाद में रहते हैं, आप बैंगलोर में रहते हैं, तो आप यहाँ पे अप्लाई जरूर करना। यहाँ पे bachelor's degree in computer science, IT and related technical field में अगर आपने करी है, बैचलर्स अपनी कंप्लीट करी है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, बट बैचलर्स डिग्री जो है आपका टेक्निकल फील्ड में ही आपने करी होनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है क्योंकि यहाँ पे आप बीच में आप कम, आप एक मीडिएटर होगे, एक्सटर्नल टीम्स को संभालोगे, पार्टनर टेस्ट लैब्स को संभालोगे, internal test and development team को संभालोगे। ठीक है, और यहाँ पे टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए आपको, वायरलेस स्टैंडर्ड जैसे सेल्यूलर क्या होता है, वाईफाई और क्या होता है, ठीक है, इस चीज को आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे आपको टेस्ट पार्टनर्स के साथ भी कोऑर्डिनेट करना पड़ सकता है, आपको सारे इश्यूज देखने पड़ेंगे, जो भी टेस्टिंग में इश्यूज आ रहे हैं, क्या इश्यूज आ रहे हैं, कैसे रिजॉल्व करोगे, ये सब आपको आना चाहिए। इसलिए यहाँ पे जो बैचलर्स है वो आपके पास टेक्निकल फील्ड की ही होनी चाहिए। अगर आपने बीए किया है या आपने बीकॉम किया है तो ऐसे फील्ड वाले जो ग्रेजुएट्स हैं यहाँ पे नहीं अप्लाई कर सकते। अगर आप अप्लाई करोगे भी तो यहाँ पे आपका सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ज्यादा मुश्किल है, तो इसलिए आप यहाँ पे अप्लाई भी कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, आपके ऊपर है। बस जो भी अप्लाई करना चाह रहा है जल्दी से जल्दी अप्लाई कर देना ये वीडियो देखने के बाद ही, ठीक है। अभी मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे अप्लाई करना है। तो तो जैसे ही आप देखो कि अप्लाई कैसे करना है और मेरा फॉर्म कैसे सबमिट हो चुका है, उसके बाद आप अपना फॉर्म यहाँ पे भरना, दो से तीन मिनट आपको लगेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लेगा ये फॉर्म आपके लिए, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है अब मैं आपको बताने वाली हूँ, तो बहुत ज्यादा ध्यान से आप देखना। तो ये जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पे जाके आप जब लिंक खोलोगे तो आपको सारी इंफॉर्मेशन दिख जाएगी इसी लिंक में, ठीक है। आप देख सकते हो कि क्या प्रोफाइल है, क्या work from home office है या होम है, ठीक है। और फिर यहाँ पे आपको अप्लाई का ऑप्शन दिखेगा। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है,
यहाँ पे पहले आपको गूगल करियर्स पे जाके अपनी प्रोफाइल बनानी है। यहाँ पे आप नेम डालोगे अपना, कंट्री सेलेक्ट करोगे, ठीक है, इंडिया से हो आप तो इंडिया सेलेक्ट करना, अपना फ़ोन नंबर डालोगे और क्रिएट प्रोफाइल करोगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना रिज्यूमे अपलोड करना है। रिज्यूमे अपलोड करने के बाद यहाँ पे जो आपकी इन्फॉर्मेशन है वो थोड़ी फिल इन हो जाएगी। जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इस फॉर्म में अभी खाली है वो आपको खुद भरनी पड़ेगी। जैसे एड्रेस हो गया, यहाँ पे एड्रेस आप लिखोगे, फिर हायर एजुकेशन के बारे में लिखोगे, येस नो कर देना, ठीक है। हायर एजुकेशन कहाँ तक करी है आपने वो चूज़ करके यहाँ पे येस और नो उस अकॉर्डिंग लिख देना। वर्क एक्सपीरियंस कितना है और कब स्टार्ट किया, सारा इन्फॉर्मेशन आपको लिखना है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ पे आप स्किल्स चूज़ करोगे, लोकेशन, कवर लेटर आप यहाँ पे डालोगे, टिक करने के बाद सबमिट करोगे। सबमिट करने के बाद आपकी जो प्रोफाइल है वो बन जाएगी। बट आपको ये जो प्रोफाइल है जिसके लिए हायरिंग हो रही है इसके लिए सबमिट करना है एप्लीकेशन, तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू करके फिर दोबारा उसी पे जाना और अप्लाई पे क्लिक करना है। अब जैसे कि आपकी जो प्रोफाइल है वो बन चुकी है, यहाँ पे आप प्रेफर्ड अपनी लोकेशन डालोगे, बैंगलोर या हैदराबाद किस जगह आप जाना चाहोगे जॉब के लिए, ठीक है। नेक्स्ट करोगे, नेक्स्ट पे फिर आप ये बेसिक चीज़ें हैं, फीमेल और आप एशियन हो, ठीक है, इंडियन हो तो एशियन हो, सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है वो टिक कर देना। फिर please indicate your disability status, यहाँ पे नो कर देना, I don't have a disability. और फिर दूसरा है no I am not currently working with military, ऐसा कुछ, फिर टिक करके नेक्स्ट करना है आपको। आपकी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी, डिटेल दिख जाएगी। टिक करने के बाद सबमिट जो एप्लीकेशन करना है, एप्लीकेशन आपकी यहाँ पे सबमिट हो जाएगी।
तो फोक्स मैंने आपको सारी चीजें बता दी हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, क्या प्रोफाइल है, प्रोफाइल में क्या-क्या जरूरी है चीजें, ठीक है। और गूगल की तरफ से ये जो हायरिंग है बहुत कम आती है, तो आज ही जाके मतलब अभी ही आप अप्लाई कर दो। लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और लिंक ओपन करने के बाद आप
जॉब डिटेल्स भी पढ़ सकते हो और अप्लाई भी कर सकते हो, ठीक है। सो सब्सक्राइब करना मत भूलना अगर आपको वीडियो पसंद आई हो। And till my next video, bye folks, take care and have a great day.